कि हलो बच्चों आप सभी का ओनलाइन कक्षा में स्वागत अभिनादन कक्षा 10 जो की हिंदी विज़े आप पढ़ रहे थे और उसमें हमारा टॉपिक चल रहा था और वह टॉपिक था काल और काल में आपने पहला काल पढ़ रहे थे बुद्कालिक खिरिया और बुद्काल म अब पढ़ रहे हैं तीसरा गुद्क बिद्याथ्यों की त्याब निवासा और त्याबस की पहचार होती है इसके बारे में पढ़ेगे तो आप आप आए कि पूर्ण भूद्क से क्या होता है की काल ये बहुत पहले हो चुका है काल ये क्या है ये महाबार्द रचा शाह सु führt होता है दूरा कि महाबार्थ से रमायन को सकत YOUR आपको यह हम करें वाटे siya करनी लेए आज तो रचा नहीं गया है यह तो पूर्व में किसी काल में किसी के दुबार सब्पादित किया गया हदों की पुर्ण हो चुका था अब ऐसे दाण हो रहे है वर्सा नहीं से के जिस्व गई थी हम आज वर्तमान परिप्रेक्षे में बात करते हैं पूर्वे की गटित-गटना का या भूतकाली किरिया की कि लास्ट यह कितनी भैंकर बर्सात हुई कि जिसे खेट की जो पसंद थी वो चोपड़ हो गई थी तो गटना का पढ़ी है पूर्वे गटी ऐसे आप इसकी जो पैचान जो करके फुदान के मादिशे हम समझे सकते है अब फुदानों में पूलिस के आदे से पहले ही जूटेरे फाग चुके थे पूलिस को सुपना अपने दिल एकि लुक्तरों को पता चाने गए पूलिस आ सकती है तो वहां से क्या हो जाए नो दो ग्यारा हो जाए अब बाहता दिये कि वह काली इंपोन करके किसी समय विश पता ही बाता थी पे गए आजिस से पहचान करके और वाक्यों को समझ सकते हैं कि कौन से काल के कौन सी किरिया किस परकार का भेद में प्रयोगित हुई है तो आपने क्या जाना विजाब यू पूर्ण भेद के बारे में आपने पढ़ा और पूर्ण भेद जिसमें कोई काल कि किसी समय में मुझा हो चुका था ये आप इपूदानों के मादियों से पहचान कर सकते हैं जैसे कोई और इपूदान ले सकते हैं महा भारत कौरव और पांडूं के पीच में लड़ा गया है नहीं लड़ा गया वो किसी काल में से इसकी बात आती है समझ गए बंडित अर्थम परदहान मंत्री ठेट है नहीं जिसका नाम जिसके साथ पूद जाता है तो वो फूर्व की बात के बारे में लिकरता है तो वो भोदकालिक के लिया का उड़ने ठेट का उड़न लिकरता है ऐसे आप पंद्रा अगत के नीस सो संतारी सो भारत आजाद हुआ था इनको स्वय बनाएं आकिरव कोपी में और फिर इसको समझें इसका क्या मतलब होता है रटे नहीं रटने से विद्या कभी भी दिमाग में नहीं रहती है तो यह लिए बड़े धन के सम्मान मानी जाती है तो इसलिए कहा है कि करत करत अप्यास अजण मतिवत सुजान रस्री आवत जात है सिर्फर प्रत निशान तो यह आप रस्षी से एक सीख लें कि पत्थर जब इतना कठोर होता है उसके ओपर रोज नित्य हमेशा आने से बस भी अपने निशान को छोड़ जाते तो आपको नित्य रोज दिशा इन पढ़ाई को आपको विशे बार क्या करना है स्वाधिय करना है और हमारे दौर अपड़ प्राई क्लास को समझना है समझ गए अब चलते हैं तो मैं उमिल करता हूं कि आप अने कुदार से बनाएंगे स्वेड़ अब बात आती है एरपोन के बार होता है एक सीचे के तो पहलों होते हैं हम दोनों की बात करते हैं वन बा की तो किरिया इस रूप से बूद होता है कि इस रूप से बूत है कि काम मुध काल में को रहा था कंटिनीवसली लगाता यहां देखिए वाके में मैं आंडिये करना हूँ कि हो रहा था कोई काल में कोई किरिया गतिसी लब्धी में कारिये कर रही थी उसे हम एकूर्ण कुर्थ के नाम से दाना करते हैं तो आपने जान लिए कि कोई काम भूतिसी में हो रहा था वहां इपूण समधा जाएगा माना जाएगा तो दाना यहीं चलते हैं वह सोपा था सोने की किरिया निरतत चब देजे पंखा चल रहा था जब मैं तक्षा के बाहर से निकल रहा था तो पंखा चल रहा था किरिया गतिशीर है कारिये गतिशीर है अब एक चुनावी रंग निरंग कर बढ़ रहा था जैसे चुनाव आयोग ने गोस्ना करती कि अमुथ तारिक के चुनाव संपादित होनी है तै किये है कोई डेट फि पुरा दंख्म लगाने में पुरा जोड लगाने में पुरा प्रियास करते हैं तो वो क्या है कौन सी किरिया हो यह बढ़ रहा था हमने भी क्या पताया आपकर काम भूद काल में हो रहा था ऐसी किरिया जहां पे मिलती है ऐसी किरिया जिस काल में संपादित होती है वह है का भूद काली किरिया का एपूंट भूद कहलाता है जो कि यह पार्ण आप पढ़े रहे हैं अगर आप समझना चाहते हैं तो मुझे आप स्वेम बना करके कमेंट में लिकरके पूछें कि सर्फ हमने यह बनाया है और यह क्या सही है तो हम उसको देख करके आपको समझाएंगे कि आपने सही सथी आंसर इसका दिया है तो चलो चलते हैं आप और मुझाने से बहुत हैं हम बच्पन में फार्ण में खेला करते थे जब आपके हम जो ली जो साथ पढ़ने वाले से बढ़े कहीं किसी विशेश अवदी के बाद आ आप जिक्र किया करते हैं कि इस विद्दाले में हम उस कख्षा में उस सत्तर में पढ़ा करते थे उनके साथ पढ़ा करते थे हम इस बास्केट बाल में ग्राउंड में हम बास्केट बाल खिला करते थे यह क्या है समया अभी है कि यह हम पास्त का है भूत का क्या करते हैं प कोई समय है यहां पर किया गया है तो प्यारे विद्यार्थियों क्या है कोई कान कोई किरिया जो भुद्ध काल में हो रही या हो रहा से हम अन्मान लगा सकते हैं अगला पर कि संदिक का मतल शंदे का इस में सक का दाइरा हो जैने कि जिस पर संदे हो इसको यह समझे इसमें किया कि पुरा होने वर्न होने का नीशिक पता नहीं हो सकता या नहीं हो सकता इसमें कि यादा पूर्ण पताने जलता कि ये पूर्ण है या है पूर्ण है नहीं इससे क्या होड़ा है कि मैं घर पर होता तो वह है तो वह है अवस्य रुपता क्या हो गया कि वह है अवस्य रुपता कोई भी अन्नोन परसन है यहां किसी व्यक्ति विशेश को संग्या से निगेट नहीं किया गया है यहां पर अन्नोन परसन है मैं यहां स्वेंट से लिया गया कि मेरे घर कर कोई आया है लेकिन मैं तूर हूँ लेकिन मैं होता को वे वबसे वहां रुखता ऐसा अनुमान संदे क्यारा पर लगा गया है अब इस बात दूसी और होती है देखिए पिद्धाप को कि वे चला गया होगा दूस्का वे चला गया होगा इसान खेट में गया होगा अध्याकवदिन विद्धाले में छुट्टी होने से होने के पाद चले गई होगी या विद्धाले बंद हो गया होगा ऐसे आप ने मुदान ले सकते हैं, ये होता है हमारा संधी के जूदू, तो विद्यार्थियों हमें संधे, यानि कि हमें संका होती है कि वो मिलेगा या नहीं मिलेगा, विद्यार्थी सोता है कि मैं विद्याले जा रहा हूं, सभी तीजर आएंगे या नहीं आएंगे, ऐसा तो यह सारी चीजे आप इस प्रका से पैचान प्रकेश और संदिक भूद की आपर प्रिकल्पना कर सकते हैं इसको यूँ समझ सकते हैं हेतु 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 मत भूद इसमें किरिया को भूद काल में पूरा होना था ये किरिया क्या है किसी काल में भूद काल में पूरी होनी थी लेकिने सत पूरी नहीं होने के कारण वह इसमें क्या थे सत रखी भी थी वह पूरी नहीं होने के कारण वह आर ये वही का वही दूती जाता है वह शोप हो जाता है वह बंद हो जाता है अब गाण तो सत्वुली नहीं होती है और किलिया भूझकाली होती है तो वहां पर विद्यातियों कौन सा काल होता है हेतू, हेतू मत भूझकाल, भूझकाल होता है गाण है मैं घर पर होता तो वैं अजसे भूझकाल या दिव्या पर्फम आई होती तो उसे पुस्तार मिलता वह अच्छा काम करता है उसको अच्छा परती परतो अवस्ते ही मिलता है कि सामने मैनत की होती तो अच्छी पसल हुई होती या वर्साथ अच्छी हुई होती समय पर हुई होती तो अच्छी पसल हुई होती तो ऐसे अन्दिन उदारण विद्यात्य मैनत करते तो अच्छे परिणाम आते ये क्या है बिलतुमन सत्त लगी है तो सत्त पूरी होती है तो वहाँ पर परिणाम अलग होते हैं और सत्त पू और आपने बड़े मनोयोग से और लगन अमंग के साथ आपने पढ़ा मैं उम्मीद करता हूं कि ये जो फुद्काली क्रिया के च्छाओं जो दो वीडियो में पूरे वे हैं ज्यान रखना जब नोटबुक में ये होंब कर रहे हो उस्तिति में दो वीडियो में आपका सुनें और फिर नोटबुक में करें आज के लिए इतना ही मिलते हैं कल की वीडियो में धन्यवाद